नमस्कार सभी स्टूडेंट का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है satyadhi sharma classes के यूट्यूब चैनल पर। railway ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है और उसी कैलेंडर का पूरा रोड मैप, पूरी जानकारी आज हम इस वीडियो में देखेंगे। वीडियो में आप लोगों को आज मैं बताऊंगा एएलपी यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट के एग्जाम के बारे में, ntpc में जो ग्रेजुएट और अंडर ग्रेजुएट पद होते हैं उनके बारे में, आरपीएफ के बारे में, इसके अलावा जो ntpc के पद आते हैं और ग्रुप डी के पद आते हैं उन सभी की बात आज हम इस वीडियो में करेंगे। तो लास्ट तक इस वीडियो में आप लोग सभी बने रहें। और ये वाला जो आपके सामने पेज दिख रहा है, ये पेज आपने शायद पहले भी देख ही लिया होगा। ये कैलेंडर railway ने जारी कर दिया, पूरा 2024 का ये कैलेंडर है, पूरे साल का ये कैलेंडर है। इसमें कौन-कौन से एग्जाम की बात railway ने की है इसको हम देख लेते हैं। एक तो एएलपी यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट का ये जो एग्जाम है इसकी बात हुई है। इसके अलावा टेक्नीशियंस के पदों के बारे में railway ने जानकारी दी है, ये पद आएंगे। नॉन टेक्निकल जो कि ग्रेजुएट स्तर के हैं और नॉन टेक्निकल अंडर ग्रेजुएट स्तर के हैं, उन पदों पर वैकेंसी आने वाली है। Junior engineer, paramedical, level one और मिनिस्ट्रियल और आइसोलेटेड कैटेगरीज के पदों पर वैकेंसी railway इस साल निकालेगा। यहां पर मंथ भी दिए हैं, यानी कि अप्रॉक्स डेट भी दी हुई है। जनवरी से मार्च, ये जनवरी से मार्च की जो डेट दी है ना, ये डेट दी है कि इस समय नोटिफिकेशन आएगा। तो एएलपी का तो यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट का तो नोटिफिकेशन आ गया है, इसके फॉर्म भी अभी भरे जा रहे हैं, ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट के। इसके बाद जो अप्रैल से जून यहां पर इन्होंने मंथ दिया है वो टेक्नीशियन के पदों के लिए दिया है कि इस समय नोटिफिकेशन आएगा। इसको आप स्पष्ट रूप से समझ लें, ये एग्जाम का समय नहीं है, ये नोटिफिकेशन के मंथ है, नोटिफिकेशन के लिए ये डेट है। जुलाई से सितंबर के बीच में ये ntpc के जो पद हैं उनके लिए नोटिफिकेशन आएंगे और इनकी एग्जाम कब कब होगी ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। अक्टूबर दिसंबर में लेवल वन के और जो मिनिस्ट्रियल पद हैं वो इसमें आएंगे, इनका नोटिफिकेशन आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में और एक एक करके सारी चीजों को स्पष्ट करके समझते हैं।
देखो, बहुत सारे डाउट आप लोगों के मन में ntpc के पदों के लिए को लेकर होंगे कि ntpc में सर अंडर ग्रेजुएट पद कौन-कौन से हैं और ग्रेजुएट पद कौन-कौन से हैं। तो आप लोगों के लिए ये ग्रेजुएट, अंडर ग्रेजुएट और ये ग्रेजुएट, यानी कि ग्रेजुएशन जिन लोगों का हो गया है वो ntpc के इन पदों के लिए फॉर्म भर सकते हैं, इनके लिए वैकेंसी निकलती है। Traffic assistant, goods guard, senior commercial ticket clerk, senior clerk cum typist, ये सब ये सब पद railway में आप सुनते होंगे। तो ये जो लोग ग्रेजुएट हो गए हैं उनके लिए पद हैं ntpc के, और ये वाले जो पद है ना वो अंडर ग्रेजुएट हैं। तो ntpc में कौन-कौन से पद आते हैं, मुझे लगता है ये बात आपको स्पष्ट हो गई होगी। ntpc का मतलब railway के अंतर्गत जो पद होते हैं ना, ntpc मतलब railway के अंतर्गत जो पद होते हैं, यहाँ पर दिया हुआ स्पष्ट नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी के पद, ये मतलब हुआ ntpc का। ठीक, इसके बाद आगे बढ़ते हैं और देखते हैं जो पहली वैकेंसी एएलपी की जो कैलेंडर में दी है railway ने, यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट की, उस वैकेंसी का सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। इसमें एएलपी में सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी वन होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट मतलब ऑनलाइन टेस्ट होगा, है ना, तो ऑनलाइन एग्जाम होगी। इसका क्या सिलेबस होगा वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। ठीक, फिर सीबीटी टू, ये भी कंप्यूटर बेस्ड, कंप्यूटर बेस्ड का मतलब ऑनलाइन एग्जाम होगी। ठीक, फिर कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट एक होता है एएलपी का, यानी कि असिस्टेंट लोको पायलट का अलग से वो होगा, और फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ज्वाइनिंग होगी। ठीक है, ये प्रोसेस है किसकी, एएलपी की प्रोसेस के बारे में। असिस्टेंट लोको पायलट की प्रोसेस के बारे में अभी हमने बात की, जिसके फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं, 19 तारीख तक भरे जाएंगे। ठीक है, इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि ये जो ये जो टेंटेटिव टाइमलाइन है असिस्टेंट लोको पायलट की, इसमें कब कब क्या क्या होने वाला है। तो देखो, सीबीटी वन जून से अगस्त के बीच में होगी। यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिया हुआ है जून से अगस्त के बीच में सीबीटी वन का एग्जाम रिटन टेस्ट एएलपी का होगा। ठीक, इसके बाद जो है सेकेंड स्टेट सीबीटी टू जो है उसके लिए सितंबर 2024 की डेट इन्होंने दी है। एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए नवंबर में एग्जाम होगा और उसके बाद जो है दिसंबर तक फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा एएलपी वालों का, यानी कि जो असिस्टेंट लोको पायलट हैं उनके लिए। ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट का एक वीडियो मैंने अलग से भी आप लोगों के लिए बनाया था। ठीक है, वो वीडियो आप जाकर देख सकते हैं। अभी असिस्टेंट लोको पायलट की यहाँ पर भी एज लिमिट और क्या क्या इसमें चाहिए, ये सब जानकारी इसमें आपके सामने दी गई है कि 18 से 33 साल तक के जो लोग हैं वो असिस्टेंट लोको पायलट में फॉर्म भर सकते हैं। डेट की काउंटिंग वगैरह सब आप लोग अगर जानना चाहते हैं तो उस वीडियो में देख सकते हैं। ठीक है, अब देख लो असिस्टेंट लोको पायलट में सीबीटी वन में यानी कि पहला जो रिटन टेस्ट होगा ना, जो प्रीलिम्स वाला होगा, उसमें क्या क्या पूछा जाएगा। जनरल साइंस 20 क्वेश्चन होंगे, ठीक, 20 नंबर का। मैथमेटिक्स के 20 क्वेश्चन होंगे, जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग के 25 क्वेश्चन होंगे, करंट अफेयर्स और जनरल अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन होंगे। टोटल 75 प्रश्न हैं और 60 मिनट, एक घंटे में इसको करना है। ये क्या बता रहा हूं मैं, ये असिस्टेंट लोको पायलट का सीबीटी वन यानी कि पहला चरण, ठीक। इसके बाद इसके बाद जो है CBT two assistant loco pilot का, इसके दो पार्ट हैं, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए में 100 नंबर में 90 मिनट में क्या करना है, इसमें मैथमेटिक्स, जनरल इंटेलिजेंस और बेसिक साइंस ये पूछा जाएगा। पार्ट बी में रिलेवेंट ट्रेड जो भी आपका मैकेनिकल है या फिर आपका जो है इलेक्ट्रॉनिक्स है, उससे रिलेटेड टेस्ट होगा, 75 क्वेश्चन होंगे और ये भी 60 मिनट में करना होगा। कुल 175 मार्क्स हो गए और 175 क्वेश्चन हो गए, 175 मार्क्स हो गए और ढाई घंटे के समय में ये पूरा कंप्लीट करना रहेगा। ठीक है, ये पूरी प्रोसेस मैंने आपको एएलपी की बता दी। ठीक, अब ntpc, ntpc पर आते हैं। ntpc में मैंने आपको बताया नॉन टेक्निकल वाले जो पॉपुलर पद होते हैं उनके लिए है ये। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा इसमें भी, मतलब पहले ऑनलाइन एग्जाम होगा, सीबीटी वन भी होगा, सीबीटी टू भी होगा। इसके बाद टाइपिंग टेस्ट होता है होता है भैया ntpc के लिए। टाइपिंग टेस्ट में कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट ये भी होगा, मतलब जो है ऑनलाइन एग्जाम ये होगा टाइपिंग टेस्ट का। फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उसके बाद मेडिकल हो जाएगा और फिर फाइनल सिलेक्शन। ठीक, ये ntpc की प्रोसेस है। अब इसमें सीबीटी वन, सीबीटी टू का सिलेबस क्या है ntpc का, बहुत ज्यादा लोग इसके लिए एलिजिबल होते हैं। देखो असिस्टेंट लोको पायलट में तो सब लोग फॉर्म नहीं भर पाते क्योंकि उसमें जो है डिप्लोमा इंजीनियरिंग में या फिर जो है डिग्री मांगते हैं इंजीनियरिंग की अलग-अलग जो है सेगमेंट में। और यहाँ ntpc के पद में बहुत सारे लोग जो है फॉर्म भरने के लिए एलिजिबल होते हैं क्योंकि इसमें टेक्निकल, नॉन टेक्निकल वाले पद जो है वो होते हैं। तो देखो इसमें मैथमेटिक्स 30 नंबर का, जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग तीस नंबर का तीस क्वेश्चन होंगे। General awareness current affairs चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर का। यानी कि सिलेबस आप railway के जितने भी एग्जाम देखोगे ना, उसमें सीबीटी वन सीबीटी टू में सिलेबस में कोई ज्यादा अंतर नहीं है। यानी कि यही चीजें हमने असिस्टेंट लोको पायलट में देखी, यही सिलेबस हम ntpc में देख रहे हैं। तो अलग से कुछ भी तैयार करने की जरूरत नहीं होती है। लेकिन लेकिन जो है railway ने बहुत अच्छा काम किया है कि समय बहुत ज्यादा दिया है, बहुत जल्दी आपको सारी वैकेंसी के बारे में, कैलेंडर के बारे में बता दिया। जैसे कि हम अपेक्षा करते हैं कि हमारा जो है व्यापम या पीएससी वो भी इसी तरह से कैलेंडर जारी करे और हमको टाइम दे पढ़ने के लिए, हमको बताए कि क्या सिलेबस है, कितना समय है, कितनी वैकेंसी है। तो railway ने वैकेंसी तो अभी नहीं बताई है, लेकिन आप लोगों को सिलेबस और टेंटेटिव डेट दे दी है, कैलेंडर दे दिया है, ये बहुत अच्छी बात है। तो इसकी तैयारी में आप जुट सकते हैं, लग सकते हैं। अब ntpc का सीबीटी टू देख लो, ntpc का सीबीटी टू में भी वही है, mathematics, general intelligence, reasoning, general awareness, current affairs. Number कम ज्यादा ऊपर नीचे हो सकते हैं, पढ़ना वही है, पैंतीस क्वेश्चन, पैंतीस नंबर, पैंतीस क्वेश्चन, पचास क्वेश्चन, ठीक है। तो आप जो है डीप में पढ़ें, शॉर्ट में पढ़ें, ये ऐसा मुद्दा नहीं है। आपको अपने सब्जेक्ट जो इसमें दिए हैं उन पर पकड़ बनानी है, समय भी काफी है, ठीक है। तो साइंस पढ़ लो, मैथ्स पढ़ लो, रीजनिंग पढ़ लो और जीके बहुत अच्छे से पढ़ लो। ये अगर आपने पढ़ लिया तो railway के अधिकांश एग्जाम आपके कवर हो जाएंगे, ठीक। अब group D, rrb group D के अंतर्गत क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, इस वीडियो में पूरा विस्तार से आपको बताया जा रहा है। इसमें कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट वही सीबीटी वन होगा, ठीक है, सिलेबस वैसे ही होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा इसमें, ये ध्यान रखें, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर मेडिकल। अब इसमें फिजिकल जो होगा, इसमें समझ लो आप कि एक किलोमीटर जो है चार मिनट में दौड़ना है लड़कों को, और एक किलोमीटर ही पांच मिनट चालीस सेकंड में दौड़ना है लड़कियों को। ये फिजिकल है इसका ntpc का। सिलेबस क्या है सीबीटी वन का, तो वही syllabus, maths, reasoning, current affairs, science, मतलब हर जगह वही है, पच्चीस, तीस, बीस, पच्चीस, सौ नंबर का ये पेपर, ठीक। तो ये सिलेबस आपके माइंड में होना चाहिए। अब जितने भी मैंने आपको एग्जाम बताए हैं जो railway निकालेगा, इन सबके online course satyadhi sharma classes के मोबाइल एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। आप लोगों के इसी सिलेबस को ध्यान में रखते हुए सिलेबस के अकॉर्डिंग विषय विशेषज्ञों के द्वारा ये कोर्स तैयार किए गए हैं और फीस भी बहुत कम रखी गई है। फीस बताया तो मैं आपको, फीस जो है आपकी ट्रिपल नाइन, नौ सौ निन्यानवे रुपये में एक साल की वैलिडिटी के साथ ये कोर्स आपको दिया जा रहा है। और ये कोर्स काय का है? सहायक लोको पायलट का, एएलपी का। इसी तरह से आप लोगों के लिए जो है सीबीटी वन ntpc के लिए भी कोर्स है। इसके लिए फीस कितनी है? इसके लिए भी फीस वही रखी गई है, इसके लिए भी फीस वही रखी गई है ट्रिपल नाइन। क्या फीस रखी गई है? नौ सौ निन्यानवे, मतलब एक साल की वैलिडिटी के साथ। इसमें आपको क्या-क्या मिलने वाला है? इसमें आपको डेमो क्लासेस मिलेंगी, आप जाकर डेमो देख सकते हो। इसके अलावा live plus recorded classes, e book, e book content मतलब आपको किताबें अलग से खरीदने की जरूरत नहीं है, सिलेबस के अकॉर्डिंग किताबें आपको पीडीएफ फॉर्मेट में एप्लीकेशन पे मिल जाएंगी, उनको आप चाहो तो प्रिंट भी करवा सकते हो। ठीक, इसके अलावा टीचर जो बोर्ड पे पढ़ाते हैं उनकी पीडीएफ आपको अलग से कोर्स में मिलेगी, वो एडिशनल है। टेस्ट सीरीज भी इन सभी की अवेलेबल है, चाहे असिस्टेंट लोको पायलट की बात करें, ntpc की बात करें या ग्रुप डी की बात करें। railway के सभी एग्जाम्स का सिलेबस जो है उसके अकॉर्डिंग ये कोर्स तैयार किए गए हैं। लाइव क्लासेस भी हैं इनमें, रिकॉर्डेड क्लासेस भी हैं। तो ये आप लोगों को लेना चाहिए, और क्योंकि वक्त बहुत अच्छा है, टाइम बहुत ज़्यादा दिया हुआ है, इसलिए आपको अभी से तैयारी में जुट जाना है। कोई वैकेंसी, कोई वैकेंसी अगर आपको पहले से पता चला कि छः महीने बाद एग्जाम है तो, तो फिर आपको उसमें जी जान लगा देना चाहिए। जैसे व्यापम की वैकेंसी आती है या एसएससी की कोई वैकेंसी आती है और समय मिलता है मान लो डेढ़ महीने दो महीने और सिलेबस भी एकदम नया, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। ये आपने देखा है। railway की सेंट्रल गवर्नमेंट की वैकेंसी है और भारत सरकार का सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का उपक्रम है railway. यहाँ पर railway में जॉब जो है बहुत सिक्योर मानी जाती है, बहुत अच्छा सैलरी बेस्ड होता है और railway में पूरा भारत भ्रमण आप जो है railway के साथ कर सकते हैं, ठीक, इस नौकरी के साथ। तो आप लोग सब इसकी तैयारी में जुट जाइए। ग्रुप डी का भी कोर्स है, आरपीएफ का भी कोर्स है, ये भी ट्रिपल नाइन में कोर्स अवेलेबल है। ग्रुप डी के अंतर्गत ही जो है आरपीएफ की वैकेंसी आएगी या ntpc के अंतर्गत आएगी। आरपीएफ की वैकेंसी का उन्होंने डेट नहीं दी है, लेकिन ये वैकेंसी भी हर साल railway निकालता है। ठीक, इसमें टेंथ पास की एलिजिबिलिटी मांगते हैं और ये कांस्टेबल के लेवल का पद होता है। आ, ये भी railway प्रोटेक्शन फोर्स का जो पद है, इसके लिए भी आप एलिजिबल हैं और आप तैयारी कर सकते हैं। इसका कोर्स भी satyadhi sharma classes के मोबाइल ऐप पर है। तो अभी satyadhi sharma classes का मोबाइल एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो, जो ये आपका कैलेंडर है इसको अपने मन में बसा लो। अभी इस समय अगर 2024 में सबसे ज़्यादा संभावनाएं हैं अभी तक की स्थिति में अगर देखा जाए गवर्नमेंट जॉब की, तो वो railway में देखने को मिल रही है। और satyadhi sharma classes के यूट्यूब चैनल पर भी इन सब कोर्सेज के लिए लाइव क्लासेस भी स्टार्ट होंगी, जिसमें आपको एमसीक्यूज के माध्यम से प्रैक्टिस करवाई जाएगी, लेकिन बेस मजबूत करने के लिए आपको एप्लीकेशन से जुड़ना पड़ेगा। तो प्ले स्टोर से अभी satyadhi sharma classes का मोबाइल ऐप डाउनलोड करें और railway, इंडियन railway में अपनी जॉब सुरक्षित करें। बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको और क्या इस पूरे कैलेंडर में और इस पूरी वैकेंसी में और क्या आप जानना चाहते हैं और आप किस तरह के और वीडियो इसमें देखना चाहते हैं और आपकी तैयारी एप्लीकेशन पर किस तरह से हम करवाएंगे, इसका और आगे डिटेल में आपको एप्लीकेशन पर बताऊंगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. जय हिंद, भारत माता की जय।